हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग सब ठीक ठाक होंगे। मैं हूं ज्योति और अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूं, जहां हम बात करते हैं beauty, health, wellness and much more things. आप मुझे INSTAGRAM, TWITTER और FACEBOOK पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। आज का जो वीडियो है वो अनदर DIY base है, जिसमें हम बनाने जा रहे हैं thermo herb mask. जी हाँ फ्रेंड्स, thermo herb mask जो होता है वो एक तरह का फेस को अपलिफ्ट करने का काम करता है। इसका जो फॉर्म थोड़ा कुछ इस टाइप का होता है, कुछ इस टाइप का दिखता है, काफ़ी स्टिकी और थिक के फॉर्म में रहता है। जी हाँ फ्रेंड्स, वॉश करके आती हूँ इसे। इस मास्क की कंसिस्टेंसी काफ़ी थिक और स्टिकी इसलिए रखी जाती है ताकि आपके फेस को अपलिफ्ट किया जा सके। साथ ही साथ ये एक तरह का anti aging मास्क है जो आपके चेहरे से रिंकल्स वगैरह और जो फाइन लाइन आ चुकी है और जो आपकी स्किन लटक चुकी है उसको टाइट करने के लिए इस मास्क का इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, हम यहाँ पे देख लेते हैं कि इसको लगाने का सही तरीका क्या होता है। तो इस मास्क को आपको फेस ऊपर की तरफ करके लगाना है। अगर आप लोगों को इस DIY mask का जल्दी रिस्पॉन्स देखना है तो आपको एज अ स्माइली फेस, मतलब फेस आपको थोड़ा टाइट करके रखना पड़ेगा और तब इस मास्क को आपको ऊपर की तरफ अप्लाई करना पड़ेगा। मीन्स अपवर्ड डायरेक्शन में करते हुए अप्लाई करना है। और ये जो मास्क है ये रिंकल्स को दूर करता है, इवन चाहे आपके वो फेस में हो या फिर हैंड में हो। तो इस तरह से आप पूरे फेस में और अपने हाथों में मास्क को लगा लीजिए और इसको केवल आपको 30 मिनट तक रखना है। मास्क तो हमारा लग चुका है, तो चलिए 30 मिनट का इंतज़ार नहीं करते हैं, इसी थर्मो मास्क के बारे में हम कुछ गप्पे मार लेते हैं। फ्रेंड्स, ये तो मैंने पहले ही बता दिया है कि thermo herb mask जो होता है वो anti aging मास्क होता है। तो इसीलिए जो DIY अगर आप मास्क बना रहे हैं तो आफ्टर 22 प्लस एज वाले जो होते हैं वो इस मास्क का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप पार्लर या डर्मेटोलॉजिस्ट से इसका treatment लेते हैं तो वो आपको एज बता देते हैं कि किस एज से स्टार्ट करना चाहिए। वैसे देखा जाए तो इस मास्क का जो treatment होता है वो 27 प्लस एज से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि जो हमारे आंखों के आसपास की रिंकल्स आ जाती हैं और जो स्किन लटक जाती है, उन लोग इस treatment का इस्तेमाल करके अपना फ़ायदा उठा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि इस पैक को घर में हम कैसे बना सकते हैं। तो इस मास्क को रेडी करने के लिए हमें चाहिए इस तरह से ओट्स। ओट्स के बाद हमें चाहिए राइस फ्लोर। आप चाहें तो घर में चावल लेके उसको पीस सकते हैं और घर में उसका राइस फ्लोर बना सकते हैं। तो यहाँ पे जो चावल का आटा है वो मैंने लिया है। इसके बाद हमें चाहिए 2 बादाम। फिर इसके बाद हमें चाहिए रॉ मिल्क।
इन सभी को इकट्ठा करके आप एक पेस्ट बना लीजिए। ये पेस्ट थोड़ा सा थिक बनेगा। याद रहे इसकी कंसिस्टेंसी आपको इतनी ही रखनी है, ज़्यादा पतला नहीं करना है इसे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून रॉ हनी। बस आप इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। मास्क लगाने का प्रोसीजर मैंने आपको पहले ही बता दिया है। तो मास्क लगे हुए अब 30 मिनट हो चुके हैं, तो इसको आप नॉर्मल पानी से अच्छे तरीके से वॉश कर लीजिए। इसके बाद आप एक चिल्ड पानी से भी एक बार वॉश कर लीजिए ताकि आपके ओपन पोर्स की जो प्रॉब्लम होगी वो भी कम हो जाएगी और रिंकल्स पे भी काफ़ी अच्छा इफेक्ट पड़ेगा। इसके बाद आप अपना कोई भी मॉइस्चराइज़र जो आप फेस पे एज वाइज अप्लाई करते हैं वो क्रीम आप अपने फेस पे अप्लाई कर लीजिए। गाइस, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप वो भी नोट कर लें कि इस मास्क को कौन नहीं लगा सकता है। अगर पार्लर या किसी आप जगह Treatment ले रहे हैं इस मास्क का, तो जिनको अस्थमा की प्रॉब्लम है, सांस जैसे ब्रीदिंग लेने में, तो वो इस मास्क का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। और साथ ही साथ जिनको साइनस की प्रॉब्लम होती है वो भी ये मास्क ना लगाएं। रीज़न केवल एक यही होता है कि ये मास्क टाइट होने की वजह से फेस पे काफ़ी ज़्यादा स्टिक हो जाता है और ब्रीद लेने में आपको थोड़ी दिक्कत हो सकती है। अगर आप फिर भी ट्राई करना चाहते हैं तो जो घर में बना हुआ thermo herb mask है उसका एक पतला पेस्ट बना के आप लगा सकते हैं, तो उसका भी रिज़ल्ट आपको अच्छा देखने को मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा टाइम लगेगा। वहीं अगर मैं ड्यूरेशन की बात करूं तो अगर आपकी एज 27 प्लस है तो आप इसे 15 दिन में एक बार इस मास्क को इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आपकी एज 20 प्लस है तो आप इसे थर्टी या 45 डेज़ में एक बार अप्लाई कर सकते हैं। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। तो गाइस, वीडियो अच्छी लगी है तो देर किस बात की है, जल्दी से मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे एफर्ट के लिए मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट और ब्यूटीफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। अभी के लिए करती हूँ मैं signing off and bye bye, good day.